Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for social science. So Magnet Brains एक ऐसा platform है, जहाँ पर आपको सभी class, सभी subject के videos free of course provide किये जाते हैं. इसका मतलब यह हुआ कि कुछ videos देखने के बाद ना तो आपको कोई subscription लेना है, ना ही कोई package purchase करना है, because best quality content, best teachers के साथ आपको free of course provide किया जाता है. आप Magnet Brains को Facebook पर, Telegram पर और Instagram पर भी follow कर सकते हैं, so that कोई भी important update आप मिस ना करें. So आज का जो हमारा session होगा, ठीक है, minerals and power resources chapter का, इसमें हम uses of minerals के बारे में बात करेंगे. ठीक है, मतलब minerals का क्या-क्या उपियोग होता है, उसके बारे में discussion यहाँ पर करने वाले हैं. इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको distribution बताया था, कि कौन-कौन से continent में किस-किस तरीके के जो minerals हैं, वो यहाँ पर available है. ठीक है, तो I hope सारी चीज़ें आपको clear हो गई होंगी, और किस तरीके से आपको चीज़ों को याद रखना है, यह चीज़ भी आपको पता होना, जरूरी है कि revision अगर हम करेंगे, तो जो भी minerals जहाँ जहाँ पर भी present है, वो आपको याद रहेंगी. और जो भी point मैंने आपको highlight की है ना कि यह आपको याद रखने है, तो वो चीज़ तो आपको बिल्कुल याद रखनी है, तो minerals के uses क्या है, एक question आ सकता है, तीन नंबर का, पांच नंबर का, तो 4-5 point यहाँ पर मैं आपके साथ discuss कर लेता हूँ, ताकि आप minerals के uses को अच्छी तरीके से यहाँ पर define कर सकें, अब यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो यहाँ पर minerals का जो है, वो अलग-अलग तरीके की industries में यहाँ पर use होता है, ठीक है, चाहे वो iron वाली industries हों, steel वाली industries हों, है ना, या फिर कोई जो है, आप यह के सकते हैं कि lime stone वगरा वाली जो होते हैं, तो उनको jewelry वगरा में भी हम यहाँ पर use करते हुए देखने को मिलते हैं, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे, तो copper जो होता है, ठीक है, copper को भी हम एक metal, metal है copper है ना, और इसका भी अगर आप देखोगे, तो बहुत सारे अलग-अलग तरीके की use होते हैं, जैसे coin हो गए, या pipes वगरा बनाने में भी आप देखोगे, तो यहाँ पर इसका use होता है, ठीक है, अब जैसे आपने एक चीज़ और सुना होगा, है ना, एक होता है bronze medal, है ना, तो bronze medal जो है, वो कैसे बनता है, तो उसमें copper और जो आपका tin होता है, ठीक है, इसको मिला कर जो है, व एक से जादा metals वगरा को मिला करम चीज़े बनाते हैं, alloy बनाते हैं, तो उसमें भी यहाँ पर इनका use होता है, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे silicon, है ना, silicon जो है, वो computer industries में बहुत use होता है, है ना, semiconductor है, तो इसमें क्या होगा, कि आपकी जो अलग-अलग तरीके की chips व जाएगा, कि silicon को कहां से obtained किया जाता है, तो आपको याद रखना है कि quads से जो है, वो हम silicon को क्या करते हैं, obtained करते हैं, फिर उसके बाद, aluminium obtained from its ore, boxide is used, ठीक है, याद रखना कि aluminium को कहां से extract किया जाता है, तो उसकी जो ore होती है, उसको बोलते हैं, boxide, बलब की boxide मिलेगा, boxide क फिर हम industries वगरा में अलग-अलग तरीके की treatment की जो process होती है, उसमें हम यहाँ पर इसको follow करेंगे, और फिर उससे हमको क्या मिलने वाला है, aluminium मिलने वाला है, ठीक है, तो याद रखना कि इसमें automobile industries में, aeroplane में, है ना, जो bottle वगरा बनाती industries, या फिर जो building वगरा, या फिर kitchen के जो आपके खाने वगरा बनाने के समान वगरा होते हैं, वो भी यहाँ पर क्या होता है, कि aluminium की मदस्ते यहाँ पर बनाया जाता है, तो देखो, मिनरल्स के तो काफी सारे use हैं, इसके साथ अगर आप देखोगे, तो जो आप नमक खाते हो, salt, NaCl, वो भी एक मिनरल है, जो graphite अगर आप देखोगे, वो भी एक मिनरल है, तो काफी सारी अलग अलग तरीके की चीज़े होती हैं, जिन में हम क्या लिख सकते हैं, कि मिनरल्स को हम use यहाँ पर लिख सकते हैं, तो नॉर्मली आपको यह पांच पॉइंट याद रखने हैं, पांच पॉइंट को आप अपन देखना चाते हैं, जो realistic हैं, कि हाँ यह चीज़ सही लिखी हुई है, मिनरल्स को हम इस तरीके से use करते हैं, तो वो चीज़ भी आप यहाँ पर अपने answer में mention कर सकते हो, ठीक है, तो यह हो गया बात यहाँ पर uses of minerals के बारे में, कि minerals का use हम यहाँ पर किस तरीके से करेंगे, औ और कौन-कौन सी अलग-अलग industries में इनका यहाँ पर use किया जाता है, class 8 के अगर आप कोई दूसरे videos देखना चाते हैं, दूसरे subject की videos देखना चाते हैं, तो description में कुछ important links available हैं, आप उनको go through कर सकते हैं, अगर आप और भी systematic तरीके से videos को access करना चाते हैं, तो google पर जाकर type करि free online education platform आपके सामने open हो जाएगा, और यहाँ पर अगर आप देखोगे न तो अलग-अलग तरीके की tabs हैं, जैसे cbsc English medium, Hindi medium, spoken English और जितने भी competitive examination यहाँ पर show किये गए हैं, ठीके सब की अलग-अलग tab हैं, तो आप उनको यहाँ पर क्या कर सकते हो, कि आसानी से जो है, वो access कर स सामने जो भी यह अलग-अलग तरीके की videos हैं, ठीक है, उनके folders यहाँ पर available हो जाएंगे subject wise, जो भी subject आपको देखना है, उसको open करो, for example, geography देखना है, तो geography पर click किया आपने, है ना, उसके बाद आपके सामने geography की पूरी playlist जो है, वो यहाँ पर open हो जाएगी chapter wise, फिर उसमें भी अलग-अलग तरीके की videos available हैं, जो भी आप देखना चाहते हैं, उनको आप आसानी से access कर सकते हो, जैसे यह आपका chapter 1, resources का one shot revision वीडियो है, है ना, तो इसमें पूरा का पूरा chapter एक ही वीडियो में आपको यहाँ पर समझाया गया है, magnet brains पर kg से लेकर class 12 तक की जो भी classes होत हैं, इसका मतलब आपको अलग से कोई subscription नहीं लेना है, कोई fees जमानी करनी है, सब कुछ आप free of cost यहाँ पर prepare कर सकते हो, अगर आपको session अच्छा लगाया तो session को like करें, channel को subscribe करें, अपने दूसरे दोस्तों के साथ, अलग-अलग groups में इस video को ज़रूर share करो, ताकि ज़्याद लोग magnet brains के माधिन से अपने school की preparation को अच्छी तरीके से complete कर सकें, अगला जो हमारा session होगा, उसमें हम बात करेंगे conservation of resources के बारे में, है ना मतलब जो भी resources के बारे में बात कर रहे हैं, या फिर जो हम minerals के बारे में बात कर रहे हैं, तो minerals का conservation बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ह की सो मच, जैहिन!